हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आइए जाने बालाघाट लोकसभा चुनाव पर जो मतदान हुआ है उसके बारे में जो अपडेट आए हैं जान लेते हैं। और चुनाव में जब आप वोट डालने जाएंगे तो उस दिन किस प्रकार से वोटिंग होगी, किस किस चरणों से गुजरना पड़ेगा, उसके बारे में भी हम थोड़ी जानकारी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज आपके काम का खबर। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें। बालाघाट एक ऐसा ज़िला है जिससे काफ़ी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और बालाघाट नक्सलाइट ज़िला है, इसलिए यहाँ पे लोकसभा चुनाव के दौरान बी एस एफ के जवानों को भी मौजूद किया गया था और वीडियोग्राफी वगैरह सारी हुई है। तो जानते हैं क्या है इस चुनाव में बालाघाट का करंट अपडेट। Lokhshba Election दो हज़ार उन्नीस बालाघाट। बालाघाट सिवनी संसदीय सीट में वोटिंग शुरू हुई तो वह वोटिंग लगभग साढ़े छः बजे शुरू हो गई थी और सभी मतदाता मतदान केंद्र छः बजे से ही पहुंचना चालू हो चुके थे। लेकिन गवर्नमेंट के आदेश के अनुसार सात से सुबह सात से शाम पाँच बजे तक वोटिंग का समय था, लेकिन मतदाता जो थे साढ़े छः बजे से ही पहुंच चुके थे। बालाघाट सिवनी संसदीय सीट पर दोपहर एक बजे तक तैंतीस फीसदी वोटिंग हुई है और यह ठीक ठाक एवरेज वोटिंग हुई। उसके बाद शाम छः बजे तक, हालांकि वोटिंग का जो समय था पाँच बजे तक ही था, लेकिन यदि आप वोटिंग में लग जाते हैं तो जो मत पीठासीन अधिकारी वगैरह होते हैं, कितना भी समय हो जाए शाम सात आठ बजे तक भी आपको मतदान किए बिना नहीं जाने देते। तो शाम सात बजे के पहले अर्थात छः बजे तक जो वोटिंग हुई लगा सत्तर दशमलव वन थ्री प्रतिशत मतदान हुआ और यह बहुत अच्छा मतदान रहा बालाघाट लोकसभा सीट पर। बालाघाट सिवनी संसदीय क्षेत्र में तेईस प्रत्याशी मैदान में थे, जिसके लिए सत्रह लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस मतदाता फैसला तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को जारी होगा। बालाघाट में तीन विधानसभा क्षेत्र ऐसी हैं जहां पे नक्सलाइट प्रभावित हैं और पांच विधानसभा क्षेत्र जहां पे कोई नक्सलाइट एरिया नहीं है, वहां शाम छः बजे तक मतदान चले और जो नक्सलाइट विधानसभा सीट थी वहां पर शाम चार बजे तक ही मतदान हुआ। हालांकि मतदान का जो था सुबह सात से शाम पाँच बजे का ही था।
तेईस प्रत्याशियों के राजनीतिक किस्मत ई वी एम में कैद हो चुकी हैं और सत्रह लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ अड़तीस मतदाताओं ने वोट डाल करके इनका फैसला कैद कर दिया है। यहाँ पर बाईस सौ पचहत्तर मतदान केंद्र बनाए गए थे और और जिले में पाँच सौ इक्यानवे केंद्रों में प्रशासन ने नज़र रखी हुई थी। तीन सौ बीस केंद्रों की वीडियोग्राफी हुई और एक सौ सात केंद्र जो थे सी सी टी वी से कवर थे। एक सौ चौंसठ केंद्रों से लाइव वेबकास्टिंग भी हुई उनतीस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को। प्रत्याशियों के हम नाम जान लेते हैं कौन कौन है। बालाघाट सिवनी संसदीय सीट से बसपा से कंकर मुजारे, बसपा मतलब बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का गठबंधन हुआ था। इसमें बसपा महागठबंधन से कंकर मुजारे जी थे और भाकपा से अली एम आर और भाजपा से ढाल सिंह बिसेन अर्थात भारतीय जनता पार्टी से ढाल सिंह बिसेन, कांग्रेस से मधु भगत थे और भारतीय शक्ति चेतना पार्टी से अभिषेक बिल्लोरे थे, बहुजन मुक्ति पार्टी से करण सिंह नकपुरे थे, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से जय सिंह टेकाम से, अम्बेडकराइट पार्टी ऑफ इंडिया से मुकेश बंसोड़ थे और ब्रिटिश ब्लॉक इंडिया से युवराज सिंह बैस थे, भारत प्रभात पार्टी से राजन मसीह थे और पीपुल्स पार्टी ऑफ इंडिया से डेमोक्रेटी से राजेंद्र बाबू ढोके थे और भारतीय लोकमत राष्ट्रवादी पार्टी से सतीश तिवारी थे, मध्य प्रदेश विकास पार्टी से सत्यप्रकाश सुलके थे और निर्दलीय जो उम्मीदवार थे किशोर समरे थे और जी एल टी टांडेकर भी निर्दलीय थे, नारायण बंजारे भी निर्दलीय थे, प्रीतम लाल बोरीकर भी निर्दलीय थे, बोध सिंह भगत जो पहले बी जे पी के सांसद थे लेकिन उनकी टिकट कट चुकी थी, उनके बदले में ढाल सिंह बिसेन को दिया गया था, इसलिए बोध सिंह भगत निर्दलीय खड़े हुए थे। मकबूल शाह रहमान भी थे, मनीषा वैद भी निर्दलीय थी, मीर श्याम निल्लारे भी निर्दलीय थे, राकेश कुमार और रूपलाल कुतरा थे भी निर्दलीय थे। इस प्रकार से तेईस प्रत्याशी चुनाव मैदान में थे, उनका फैसला अब ई वी एम में कैद हो चुका है। तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को उनके भाग्य का पता चलेगा कि कौन जीतता है और कौन हारता है। दिव्यांग मतदाताओं के लिए भी प्रशासन ने और चुनाव आयोग ने व्यवस्था की थी। जिले में इस बार छियासी सौ चौंतीस दिव्यांग मतदाता चिन्हित किए गए थे, जिनके लिए मतदान केंद्रों में विशेष सुविधा रखी गई थी। जानकारी के अनुसार दिव्यांग मतदाता में दृष्टिबाधित नौ सौ उनतीस, श्रवण बाधित नौ सौ उनबे और अस्थिबाधित सैंतालीस सौ छियासठ और अन्य उन्नीस सौ पचास दिव्यांग दिव्यांग मतदाता थे। इनके लिए मतदान केंद्र पर व्यवस्था बनाई गई थी, लाना ले जाना और उनसे वोट करवाना, इस प्रकार से चुनाव आयोग ने इनके लिए, पीठासीन अधिकारी ने इनके लिए व्यवस्था की थी। उन्होंने भी वोट डालकर वोट डालकर वोट प्रतिशत को बढ़ाया है। तो अच्छी बात है, इस प्रकार से जो व्यवस्था हुई अच्छी हुई। अब मैं आपको बताऊं कि वोटिंग में किस प्रकार से आप डालोगे। सबसे पहले तो आपको कोई भी एक जो पहचान पत्र है वो ले जाना होगा, और जो आपको एक पर्ची मिलती है, पर्ची जो आपको शायद स्कूल के जो गुरुजी हैं, टीचर हैं, वो ला करके दे देते हैं। और उसके अलावा आपको आधार कार्ड, वोटर आईडी या फिर पैन कार्ड, ये सब ले जाना जिसमें आपकी फ़ोटो हो। दो चीज़ आपको ले जाना है। अगर लाइन लगती है तो लाइन में खड़े हो जाना है। स्कूल में ही जनरली मतदान होते हैं, वहाँ पर फिर आपको क्रमशः एजेंट भी रहते हैं। एजेंट भी आपके जो नाम रहता है उसमें ढूंढते हैं, और जो पीठासीन अधिकारी या कर्मचारी रहते हैं वो भी वहाँ पर देखते हैं। फिर आपकी पर्ची से मिलान किया जाता है। फिर वहाँ पर उस पर्ची से मिलान के बाद में वहाँ पे आपका नाम लिखा जाता है। फिर आपको हस्ताक्षर करना पड़ता है। हस्ताक्षर करने के बाद में जब दूसरे कर्मचारी के पास हम आगे बढ़ते हैं तो फिर आपके आधार कार्ड या जो भी आप ले जाओगे साथ में, आधार कार्ड, पैन कार्ड, उसकी जो डिटेल है वो वो अपने रजिस्टर में या फाइल में लिखते हैं। फिर वहाँ पर भी आपको एक साइन करना पड़ता है। उसके बाद वो प्रोसेस होने के बाद में फिर आप एक पीठासीन अधिकारी के पास जाते हैं, वो फिर चेक करते हैं आपका आधार कार्ड और ये पर्ची वगैरह सब सही है क्या नहीं। और चेक करने के बाद फिर वो आपको बोलेंगे कि आप जो काउंटर बना होता है मतदान के लिए वहाँ पे आप जा सकते हो। तो वहाँ जैसे जाओगे आप तो इस प्रकार से ई वी एम मशीन होती है और ये फिर वी वी पैट है। ये जो ब्लू कलर की जो लाइन है, आपको जो भी मतदाता या जिसको भी, जिस कैंडिडेट को भी आपको वोट डालना होता है उसके सामने की जो ब्लू कलर की लाइन को आपको प्रेस करना होता है। प्रेस करने के तुरंत बाद ही एक बीप बजती है और उसी दौरान ये जो वी वी पैट है उसमें एक पर्ची भी दिखती है कि आपने जिस कैंडिडेट को वोट दिया है उसका नाम और आ, पार्टी का नाम भी वहाँ आपको दिखता है। आप वहाँ देखें, आपको दिखेगा। और जैसे बीप बजती है इसका मतलब आपका मतदान हो चुका है। फिर आपको जो अधिकारी है, पीठासीन अधिकारी, वो आपको बोलता है कि आपका हो चुका है, क्योंकि वो बीप उनको भी सुनाई देती है। तो इस प्रकार से आपका मतदान हो जाता है। और फिर नेक्स्ट जो मतदाता है उसके लिए यही प्रोसेस पुनः दोहराई जाती है। तो इस प्रकार से जानकारी थी लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस का करेंट अपडेट और मतदाता किस प्रकार से वोटिंग करे उसके लिए भी हमने थोड़ा सा जानकारी दी है। यदि इस जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।